पहले दोस्तों आप लोग लाइव प्रूफ देख सकते हो Airtel 5G unlimited data unlimited internet मैं यूज़ कर पा रहा हूँ। मेरे में दोस्तों यहाँ पे एयरटेल में गाइस यहाँ पे 5G network है वो लग के आ रहा है। तो ऐसी स्थिति में यदि आप लोग 5G internet use नहीं कर पा रहे हो, आप लोग गाइस यहाँ पे क्लेम कर लेते हो, क्लेम के बाद में आपका 5G internet है बिल्कुल भी नहीं चलता है आपकी डिवाइस में। एंड दोस्तों ऐसी स्थिति में क्या करना है, हम आपको 2024 की एक न्यू तरीका बताने वाला हूँ, एक बिल्कुल नया तरीका जिससे कि आप लोग 5G unlimited internet Airtel के सिम में यूज कर पाओ और आपको कोई भी दिक्कत है, कोई भी प्रॉब्लम फेस करने को नहीं मिलेगी। वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। ऐसी स्थिति में सबसे
Hello guys, welcome back to my new video में। Airtel 5G internet data unlimited work नहीं कर रहा है। How to fix Airtel 5G unlimited internet not working. Yes दोस्तों, बेसिक सी बातें, नई साल आ चुकी है और 2024 लग चुकी है और ऐसी स्थिति में काफ़ी दोस्तों ने जो 5G smartphone है वो तो ले लिए होंगे और आप लोग गाइस यहाँ पे 5G internet भी।
सारा कुछ फाइंड कर लेते हैं, उसके बावजूद भी हमारे मोबाइल फ़ोन में 5G data है वो नहीं चलता है। तब तो हमको भैया बहुत गुस्सा आता है, क्योंकि हम लोग बहुत मेहनत के पैसों से गाइस यहाँ पे 5G फ़ोन लिए हैं जो कि देख सकते हो। लेकिन जब इसमें 5G unlimited internet चले ही ना तो फिर फ़ायदा क्या हुआ फ़ोन लेने का, वो भी बहुत ज़्यादा पैसे लगा के ना। तो यहीं पे बहुत तेज़ी से गुस्सा आता है। तो आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना एक परसेंट भी, ओके। मैं आपको वादा करता हूँ, मैं आपको आज की इस वीडियो में प्रॉपर तरीका बताऊंगा जिससे कि आप लोग अपने airtel 5G internet को यूज कर पाओगे। तो ऐसी स्थिति में सबसे पहले आपको एयरटेल थैंक्स एप्लीकेशन हो गया, इसको डाउनलोड करना है। डाउनलोड अगर आप लोग पहले से ही कर रखे हो तो दोस्तों यहाँ पे आपको एक काम करना है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी कुछ लिखा हुआ है, मतलब आप लोग 5G internet से काफ़ी फ़ायदा उठा सकते हो। फ़ायदा क्या है, जैसे हम लोग बहुत ज़्यादा बड़ा काम करते हैं, बहुत भाई लोग वीडियो वगैरह डालते हैं और बहुत भाई लोग ये करते हैं ऐसे उनका डाटा है डेढ़ जी बी बहुत जल्दी ख़त्म हो जाता है। तो यहाँ पे आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होने वाला है। यदि आपका भी डेढ़ जी बी डाटा है बहुत जल्दी ख़त्म हो जाता है तो आपको एयरटेल थैंक्स एप्लीकेशन को अपने उसी मोबाइल नंबर से लॉगिन करना है। अब लॉगिन करने के बाद में इस प्रकार का इंटरफेस आएगा, आपको नीचे की साइड में जाना है। यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलेगा क्लेम्स 5G प्लस लाइव है, ऐसा कुछ claims unlimited 5G data. Yes, यही तो वो चीज़ होने वाली जहाँ पे आप सभी भाई लोग आते भी हो, अगर क्लेम कर भी लेते हो तो यहाँ पे 5G unlimited internet है आपकी डिवाइस में वर्क नहीं करता है। लेकिन यहाँ पे लिखा हुआ है unlimited 5G data just for you, मतलब यहाँ पे वर्किंग है। अब ये क्या प्रॉब्लम होने वाली है वो चीज़ हम लोग सुधारने वाले हैं और कैसे आप लोग 5G unlimited data को यूज कर पाओगे, आइए जानते हैं।
मैंने दोस्तों यहाँ पे अनलिमिटेड डेटा को तो क्लेम कर लिया है, वो भी अभी आपके सामने लाइव प्रूफ। मेरे पास में एक मैसेज भी आ चुका है Airtel 5G plus and active. तो अब हमारा तो काम कंप्लीट हो चुका है। अब लेकिन यहाँ पे मैं ऊपर की साइड में देख रहा हूँ 5G internet है वो फिर भी नहीं आ रहा है। अब ये 5G internet कैसे आएगा, 5G network कैसे आएगा आपके सिम के अंदर, आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर। आइए अब हम लोग वो सेटिंग को सेट करते हैं जिसे सेट करने के लिए आप सभी वालों इस वीडियो को देख रहे हो। तो करना क्या पड़ेगा, अब जो हमारी मेन ट्रिक है वो मेरे भाई लोग स्टार्ट हो जाती है। ओके, अब सिंपली आपको एक बार अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना है। इस प्रकार का आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो आपको सिंपली क्या करना है, आपको मोबाइल डाटा, मोबाइल नेटवर्क वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपको एक चीज़ याद रखना है, यदि आपकी एयरटेल की सिम में टू में पड़ी हो तो उसको फटाक से अभी के अभी निकाल के वन में डाल देना है और उसके ऊपर क्लिक करना है। आपको ऑटो सिलेक्ट वाले ऑप्शन को ऑफ करना है। फिर आपको दोस्तों यहाँ पे ऑफ कर देना है पूरी तरीके से। ऑफ करने के बाद में आप सिंपली गाइस यहीं पे वो चीज़ होने वाली जो आपको सेट करना है, जिससे कि आपका 5G internet है वो एक्टिवेट हो जाए और चालू हो जाए। सर्चिंग हो रहा है, सर्चिंग जैसे ही कंप्लीट होता है यहाँ पे देख सकते हो काफ़ी ऑप्शंस लिखे हुए हैं, लेकिन यहाँ पे 5G का ऑप्शन है वही नहीं शो हो रहा है। वो क्यों नहीं हो रहा है? अब यहाँ पे ये बात आती है जो आपकी सिम है, जैसे कि एक्चुअली क्या है, आपकी सिम है, यहाँ पे क्या होता है बंदे लोग ये सोचते हैं कि आपकी अगर पुरानी सिम है तो गाइस यहाँ पे 4G होगी, अगर आपकी नई सिम है तो 5G होगी। हाँ, यदि आपने दोस्तों अपनी सिम को पोर्ट कराया है महीने, दो महीने, तीन महीने पहले, तो भी आपकी सिम 5G है। इसका मतलब आपने पोर्ट कराया और आपकी सिम है 5G है। <clears throat> तो ऐसी स्थिति में आपको सिंपली एक काम करना है, आपको यहाँ पे चले आना है, पूरा आपको बैक करना है। बैक करने के बाद में आप सिंपली गाइस यहाँ पे एक बार अपने मोबाइल फ़ोन को आपको एक न्यू वर्जन में अपडेट करना है। यस, यही तो वो चीज़ होने वाली है जो आप सभी भाई लोगों को नहीं पता है। आप, आप लोग ये तो जानते ही होंगे मोबाइल फ़ोन को अपडेट करना। यदि आप लोग नहीं जानते हो तो बहुत ही इजी मेथड है, वो चीज़ भी मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। जैसा कि दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो 5G internet है, यहाँ पे मैंने एक्टिवेट कर दिया है। अब ये एक्टिवेट कैसे हुआ, ये हुआ है मैंने मोबाइल फ़ोन को अपडेट किया है। आपको भी यही काम करना है, अपने मोबाइल फ़ोन को अपडेट करना है। अपडेट करने के बाद में आपको दोबारा से स्विच ऑन हो जाएगा ऑटोमेटिकली। आप लोग देख सकते हो 5G unlimited internet data है, अच्छी तरीके से मैं यूज कर पा रहा हूँ। मैं यहाँ से कोई चीज़ डाउनलोड कर रहा हूँ व्हाट्सअप को, तो हमारा व्हाट्सअप है वो भी डाउनलोड हो रहा है। ओके,
तो यहाँ पे ये है तरीका जो कि 5G unlimited data unlimited internet को यूज करने का। बाकी आप लोग देख ही सकते हो वीडियो हमारा अपलोडिंग स्पीड कितना बेहतरीन होने वाला है। मैं वीडियो को भी बहुत ही अच्छी तरीके से अपलोड करता हूँ, लेकिन यहाँ पे मेरे को जो सात आठ नौ दस एम बी पर सेकेंड की स्पीड मिलती है और स्पीड भी आपको काफ़ी बेहतर मिलेगी। लेकिन यदि आपका फिर भी नहीं चल रहा है तो आपको अपनी सिम को एक बार पोर्ट कराना है या फिर सिम को नहीं निकलवाना है, उसी नंबर से आपका एक्टिवेट हो जाएगा। तो मिलते हैं न्यू वीडियो में। Thank.